Now the next question is, which switch is used to stop the conveyor belt in case of emergency from any point of conveyor? ठीक है, क्वेश्चन कह रहा है कि वह कौन सा स्विच है जो conveyor belt को स्टॉप करने के काम में आता है जब इमरजेंसी पड़ती है तब। ठीक है, तो वो कौन सा, कौन सा स्विच है जिसे हम यूज़ में लेते हैं जब इमरजेंसी पड़ जाती है और हमें conveyor belt को स्टॉप करना है। तो इसके बारे में हम लोग डिस्कशन कर चुके हैं और इससे, इसके बारे में हम जानते भी हैं कि वो PULL CORD SWITCH है, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट अभी न्यू न्यू ज्वाइन हुए हैं तो उन्हें इसके बारे में जानकारी नहीं है, मालूमात नहीं है। तो ठीक है, आइए हम इसे ब्रॉड में डिस्कस कर लेते हैं थोड़ा सा। <clears throat> ठीक है, सो जी ये जो आपको दिख रहा है ये आपका PULL CORD SWITCH है। ठीक है, ये आपका PULL CORD SWITCH है और इसे हम किस तरह काम में लेते हैं, इसमें आपको दिख रहा है कि ये दो जगह है जहाँ से केबल पास होती है। ठीक है, यहाँ से केबल पास होती है और यहाँ से भी केबल पास होती है, all along the conveyor belt in the left side as well as on the right side. ठीक है, तो all along the conveyor belt, जितनी लंबाई होगी conveyor belt की उतनी लंबाई ये केबल भी रहेगी, इस, इस तरफ, इस तरफ से भी और इधर से भी, और ये लेफ्ट में भी रहेगी और राइट में भी रहेगी। ठीक है, ताकि किसी तरह का भी कोई भी सिचुएशन आए जो कि इमरजेंसी हो तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, इस ये वाला जो केबल है इसे हम पुल कर देंगे। तो क्या होगा, ये जो आपका दिख रहा है, ये जो इंक्लाइन जैसा स्विच है, ये आपको जो दिख रहा है ये क्या होगा कि वर्टिकल हो जाएगा। ठीक है, ये अभी ऑन पोजीशन में इंक्लाइंड है तो ऑन है, जैसे ही हम इसे खींचेंगे तो ये क्या होगा, वर्टिकल हो जाएगा इस तरह का, और क्या करेगा, पावर को ट्रिप कर देगा और conveyor belt हमारी स्टॉप हो जाएगी। तो ये इसका मैकेनिज्म है। ये कहाँ लगा हुआ रहता है, ये लगा रहता है near by to the head pulley. ठीक है, conveyor belt में दो, दो, अ, अ, दो क्या, उसमें तो छः, छः पुली होती है, इसके बारे में हम लोग डिस्कस किए हैं, लेकिन इतना कुछ डिस्कस नहीं कर पाएँगे यहाँ पे। <clears throat> तो एक होता है हेड पुली, एक होता है टेल पुली। तो, तो हम कहाँ लगाते हैं इसे, इसे हम near by to the head pulley लगाते हैं। ठीक है, इसे हम near by to the head pulley लगाते हैं और जो इसका केबल होता है वो all along the conveyor belt होता है, जिसको कि हम कहीं से भी ऑपरेट कर सकते हैं। इसका मतलब कि इसे खींच सकते हैं केबल को और ट्रिप मैकेनिज्म को अकर करवा सकते हैं। ठीक है, हम इसका रियलिस्टिक डायग्राम थोड़ा देखते हैं, फील्ड से जुड़ा हुआ डायग्राम कि किस तरह काम में आता है। ये देखिए, <clears throat> ये आपको दिख रहा होगा कि ये आदमी जो है अपने हाथों से इसे खींच रहा है। अभी ये ऐसा है, ठीक है, अभी ये ऐसा है, और जब खींच लेगा तो कैसा हो जाएगा, ये वर्टिकल हो जाएगा। ठीक है, ये वर्टिकल हो जाएगा। ऐसे ही वर्टिकल होगा, क्या होगा, पावर कट हो जाएगी, ठीक है, ट्रिप हो जाएगी, पावर जो होगी वो ट्रिप हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया कि ये all along the conveyor belt लगा होता है on the left as well as on the right side to trip the power in case of emergency, ठीक है। ठीक है, तो ये हुआ पुल, पुल कॉर्ड का काम खत्म हुआ। नेक्स्ट ऑप्शन में हमारा क्या था, ये, ये थोड़ा एप्लीकेशन देख लीजिए पुल कॉर्ड के रिगार्डिंग, थोड़ा सा फील और अच्छा से आ जाए। ये, ये, ये एक सिचुएशन है कि जैसे इसमें क्या हो रहा है कि आपको कुत्ता दिख रहा है, तो कुत्ता क्या हुआ होगा कि जब conveyor belt स्टॉप होगा तो इस पर चढ़ गया, ठीक है, चढ़ गया। अब उसके बाद फिर क्या हुआ कि conveyor belt को स्टार्ट किया गया। जब conveyor belt को स्टार्ट किया गया तो क्या हुआ, कुत्ता भागना शुरू किया होगा, लेकिन भागना क्या शुरू करेगा, इसका स्पीड और कुत्ता का स्पीड मोर और लेस बराबर हो गया, बराबर हो गया तो कुत्ता एक ही जगह रह रहा है, कितना भी भाग रहा है, कितना भी कोशिश कर ले, ये भाग ही नहीं पा रहा है। तो सुनने में लग रहा है आसान, लेकिन this is not the easy, easy situation. अगर हमारे पास pull cord switch की सम, की अगर ना होती, अगर यहाँ पर हमारी पॉसिबिलिटीज़ ना होती pull cord switch के माध्यम से अगर ट्रिप करवाने की, तो ये एक डेंजरस अकरेंस हो जाता, क्योंकि ये कुत्ता जाके फिर क्या होता कि क्रशर वगैरह में ये माल कहाँ जा रहा होगा, क्रशर में जा रहा होगा या फिर क्रशर से आकर डंप में जा रहा होगा, दब सकता था या फिर क्रशर में क्रश हो सकता था, पिस जाता पूरा बुरी, बुरी बुरी तरह से। तो इसको हम लोग स्टॉप करने के लिए आ, हम क्या करते हैं, pull cord switch जो इधर से पास हुई है तो इसको हम क्या करेंगे, खींच देंगे, ठीक है। pull cord switch को यहाँ से खींच देंगे तो क्या होगा कि ये बेल्ट कन्वेयर रुक जाएगा और कुत्ता आराम से उतर जाएगा, फिर हम आसानी से अपने कार्य को कर पाएंगे, ठीक है। तो ये सिचुएशन आपको समझ में आ गई होगी कि इस कंडीशन में pull cord switch काफ़ी लाभदायक हो गया, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट देखिए क्या है ये, ये है belt sway switch. Belt sway switch, sway का मतलब क्या होता है, स्वे का मतलब देखिए क्या होता है, स्वे जो दिख रहा है यहाँ पर बेल्ट, ये रियलिस्टिक डायग्राम है आपके। ये स्विंग मतलब क्या होता है, स्विंग मतलब होता है movement of the conveyor belt in lateral directions, that is towards the left और टुवर्ड्स द राइट, ठीक है। लेफ्ट में मूव कर सकता है या फिर राइट में मूव कर सकता है, लेटरल डायरेक्शन में वो मूव करेगी। तो जो लेटरल डायरेक्शन में मूव करेगी तो ये बात तो सही नहीं है, एक ही डायरेक्शन में एक तरफा अगर मान लीजिए लेफ्ट की डायरेक्शन में मूव कर रहा है, ये तो ये, ये तो ये तो फिर सही नहीं है, ठीक ना। तो उसको रोकने के लिए कुछ ना कुछ तो चाहिए, उसको सेंटर में रखना होगा, तब ना अच्छा से मेरा जो मटेरियल होगा वो अच्छा से लोड हो पाएगा और अच्छा से विदाउट स्पिलेज मेरी जा पाएगी मटेरियल्स। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उसको पॉसिबल बनाने के लिए हम यहाँ पे लगाते हैं एक B S S switch, belt sway switch, ठीक है, बेल्ट स्वे स्विच। और ये इसका हैंडल है। तो ये क्या करता है, आ, समझ लीजिए इसका स्विच है, तो स्विच ये, ये, ये क्या करता है, ये करता ये है कि अगर बेल्ट आके इससे अगर टकराता है, ठीक है, अगर मध्यम से टकराया या फिर इसको इसको इफेक्ट नहीं किया, इसका डायरेक्शन ऐसा का ऐसा ही है, तब तो स्विच आ, आ, काम नहीं करेगा, तो नॉर्मली है ऑन ही ऑन ही पोजीशन में रहेगा। लेकिन अगर मान लीजिए कि बेल्ट जो है वो कुछ ज़्यादा ही फोर्स से इसको टच करता है, तो क्या करेगा, इसको जब पुश कर देगा तो ये क्या होगा कि ये सब वर्टिकल हो जाएगा, ठीक है, ये क्या हो जाएगा, ये वर्टिकल हो जाएगा। और जब वर्टिकल हो जाएगा तो क्या होगा, ये पावर को ट्रिप कर देगा, ठीक है। ये ऐसा पोजीशन था, ठीक है, ये ऐसा पोजीशन में था, लेकिन चूँकि अब बेल्ट कन्वेयर इसको पुश कर रहा है तो ये ऐसा हो जाएगा। तो जब वर्टिकल हो गया तो क्या हुआ, पावर को ट्रिप कर दिया, पावर को ट्रिप कर दिया तो conveyor belt स्टॉप। ठीक है, तो कोई भी अकरेंस जैसे कि बेल्ट का फटना वगैरह या फिर स्पिलेज का, मतलब मटेरियल्स का स्पिलेज होना, ये सब हम, हम कंट्रोल कर पाएँगे। ठीक है, तो <clears throat> ये भी हमारा सेफ्टी, सेफ्टी फीचर है जिसका नाम है B S S switch, belt sway switch. ठीक है, ये स्वेइंग से रोकता है बेल्ट को। ठीक है, तो इसका हमने रियलिस्टिक डायग्राम भी देख लिया और ये हमारा सेम डायग्राम है, इसमें भी एक स्विच है जो कि हमारा जो इंक्लाइंड है, that is inclined जब भी रहेगा बी एस एस, इसका मतलब कि वो ऑन है, और जब वो वर्टिकल हो जाएगा तो वो ऑफ है। ठीक, तो बी एस एस के बारे में हमने, हमने जानकारी इकट्ठा कर ली। अब क्या आता है, अब आता है एक जेड एस एस स्विच, वो भी आपको ऑप्शंस में था। ठीक है, ऑप्शंस में था तो हम इसे डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, तो ये क्या होता है, ये काम क्या करता है, या फिर इसका फुल फॉर्म पहले हम जान लेते हैं। इसका फुल फॉर्म है जीरो स्पीड स्विच। ठीक है, ये क्या करता है कि ये यहाँ पर जो दिख रहा है, यहाँ पर ये आपको यहाँ पर ये एक सेंसर टाइप से होता है, ये और भी क्लियर आपको दूसरे स्लाइड में दिखेगी। ये देखिए, ये आपको दिख रही है, यहाँ से क्लियरली दिख रही है कि ये एक सेंसर है। ठीक है, जो सेंस करता है क्या, डिटेक्ट करता है क्या, ये स्पीड डिटेक्ट करता है टेल पुली की, ये टेल पुली के पास लगी होती है। तो ये, ये जो स्पीड को डिटेक्ट करता है आरपीएम में, ठीक है, ये इसकी स्पीड को डिटेक्ट, डिटेक्ट करता है, इसको देखता है यहाँ, यहाँ से सिग्नल्स वगैरह भेज के, यहाँ पर मैग्नेट्स होता है, मैग्नेट के माध्यम से देखता है, वो, वो डिटेक्ट करता है स्पीड को इन आरपीएम। ठीक है, तो इस, इसके स्पीड को डिटेक्ट करने से क्या होगा, क्या फायदा होगा इसको, क्यों, क्यों इसको लगाया गया है, इसको इसलिए, इसलिए लगाया गया क्यों ये, क्योंकि ये स्पीड को डिटेक्ट करेगा। तो अगर मान लीजिए इसकी स्पीड अगर कम या बेसी होती है तो ये ट्रिप कर देगा, अगर ज़्यादा हो गया इसका स्पीड तो इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब ये होता है कि बेल्ट मेरा कहीं फट गया है, फट गया या फिर बीच से दो फाड़ हो गया है, वहाँ से मटेरियल स्पिलेज हो रहा है, या कुछ ऐसी कंडीशन आ गई जिसकी वजह से मटेरियल स्पिलेज हो रहा है, या फिर बेल्ट में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम फॉल्ट आ गई है जिसकी वजह से बेल्ट पे लोड कम पड़ रहा है, जिसकी वजह से इसका स्पीड जो है वो बढ़ गया। ठीक है, इसका स्पीड बढ़ गया, तो इससे हमें पता चल जाएगा, जैसे ही स्पीड इसका बढ़ जाएगा तो ये क्या करेगा, ट्रिप कर देगा पावर को। ठीक है, तो जो हमारा जो बड़ा लॉस होने वाला था तो वो बड़ा लॉस होने से बच जाएगा, आ, क्योंकि अगर, अगर हमें वो चीज़ को नोटिस, हम उस चीज़ को नोटिस करेंगे फिर ट्रिप करने जाएँगे, इट टेक्स टाइम, बट ये तुरंत डिटेक्ट करके उसको स्टॉप कर देगा। ठीक है, ये क्लियर हुआ। नेक्स्ट, अगर स्पीड घट जाती है तो क्या हुआ होगा, हो सकता है इसका मोटर में कुछ प्रॉब्लम होगा, हीट ओवर, ओवर, ओवर हीट हो रहा होगा, तो पावर उस साइड में खींच रहा होगा, तो इसका वजह से स्पीड इसका घट गया। ठीक है, या फिर जो इसका self aligner, self, self aligned idler जो होता है, जो कि मूवेबल होता है, बेल्ट को सेंटर में रखने के लिए लगाया जाता है उसको, ताकि सेल्फ अलाइन आइडलर अपने से एडजस्ट होके और बेल्ट को सेंटर में रखें। इसके बारे में भी डिस्कस कर चुके थे, इसीलिए जिस जिसका छूटा हुआ है वो नेक्स्ट अपकमिंग बैचेस में ज्वाइन करें opencast machinery और अपने कंसेप्ट्स को बिल्डअप कर लें for the upcoming C I L subsidiary examination. ठीक है, <clears throat> ठीक है, तो ये तो ये, तो ये हमने जाना Z S, Z S S switch के बारे में। ठीक है, इसके, इसके कुछ फंक्शंस के बारे में जान लेते हैं कि ये किस किस तरह से काम करता है। फील्ड, फील्ड में अगर हम जाते हैं या फिर देखते हैं तो ये, या फिर इंटरव्यू वाइज में क्वेश्चन अगर आ जाता है फील्ड से रिलेटेड तो किस तरह हम उसे टैकल कर सकते हैं। ठीक है, तो ये यहाँ से इसको पावर मिल रहा है, हम्म, और ये क्या करता है कि इसका कुछ रेंज होता है, मैग्नेटिक इसका रेंज होता है। ये, ये, ये जो मैग्नेटिक सब सब्सटेंस है ये कुछ फिक्स दूरी में रहेगा तभी ये काम करेगा, और तभी इसके ऊपर एक रेड कलर का बल्ब, बल्ब लगा होता है, वो ब्लिंक करता है। ब्लिंक क्या, वो कंटिन्यूसली जलते ही रहता है। ठीक है, तो वही है, वही इंडिकेट करता है कि this Z S S switch is working on. ठीक है, ऐसे करके जलते रहेगा। लेकिन जैसे ये बुझ गया तो इसका मतलब कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ गई इसमें। क्या प्रॉब्लम आ गई इसमें? शायद हो सकता है कि इसका जो जिससे ये डिटेक्ट कर रहा है उसमें डस्ट जम गया होगा। ठीक है, डस्ट जमने के कारण ये सही से डिटेक्ट कर नहीं पा रहा, तो डस्ट को साफ कर देंगे। ठीक है, और क्या देख सकते हैं इसमें हम, और क्या होता है कि इसमें कुछ चोट लगने से या मार पड़ने से ये थोड़ा सा पीछे घसक जाता है। पीछे घसकने से क्या होता है, डिस्टेंस बिटवीन जहाँ से ये डिटेक्ट कर रहा है उसका डिस्टेंस बढ़ जाता है, और उस केस में भी ये जो यहाँ पर जो जल रहा है बत्ती जो यहाँ पर जलते रहती है वो बुझ जाएगी। तो हम क्या करेंगे, वहाँ जाके देखेंगे कि क्या प्रॉब्लम है इसमें, थोड़ा सा सामने कर देंगे साइड, इसको थोड़ा पुश करके देखेंगे, अगर बत्ती जलने लगती है तो काम करने लायक है। अगर दोनों ही कंडीशन में करके देख लें कि हमने डस्ट भी साफ कर लिया और डिस्टेंस भी क्लोज करके देख लिया और नहीं जल रहा है, तब हम फिर क्या करेंगे, फिर इसका मैकेनिक्स को बुलाया जाएगा और उसे जल्द से जल्द ठीक कराया जाएगा, because this is a safety equipment. ठीक है, तो जेड एस एस के बारे में भी पता चलिए आपको, जीरो स्पीड स्विच के बारे में कि ये स्पीड स्पीड घटती है या फिर बढ़ती है तो उसको डिटेक्ट करता है, और घटती बढ़ती स्पीड को अगर ये पाता है तो पावर ट्रिप करा देता है। ठीक है, तो ये लगभग क्लियर क्लियर हो गया आपको, और रियलिस्टिक डायग्राम भी आपने देख लिया। नेक्स्ट पार्ट और था इसका, उसका पार्ट ये था कि होल्ड बैक स्विच था, वो ऑप्शन नंबर वन में ही था। ठीक है, होल्ड बैक स्विच होता क्या है, ठीक है, ये कहाँ लगता है, किस तरह से काम करता है, किस तरह के बेल्ट कन्वेयर में काम करता है। ठीक है, तो इसे भी हम जान लेते हैं। होल्ड बैक स्विच क्या होता है कि जैसे कि मानिए कि आप अंडरग्राउंड माइंस में हैं, माइंस में आप काम कर रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पर जो यहाँ जहाँ से लोड होती है वो कहलाती है टेल पुली, और जहाँ से डिस्चार्ज करती है वो कहलाती है हेड पुली। ठीक है, हेड पुली डिस्चार्ज करती है और टेल पुली जहाँ से लोड होता है। मान लीजिए कि यहाँ पर हॉप फीडर फीडर ब्रेकर लगा हुआ है यहाँ पर, और यहाँ से माल इसमें जा रहा है। ठीक है, इसमें माल जा रहा है, ये लोड करते करते conveyor belt लेके जा रहा है। Suppose this place is 27 level, ठीक है, ये 27 लेवल है, अंडरग्राउंड माइंस का 27 लेवल है ये।
And this place is suppose 15 level, ठीक है, 15 लेवल है। तो, तो थोड़ा सोचिएगा इसमें कि जो 27 लेवल होता है वो तो मेरा नीचे होगा और 15 लेवल मेरा ऊपर होगा, ठीक है। तो मान लीजिए कि जब ये कैरी करके जा रहा है लोड को, कोल को मान लीजिए कैरी करके जा रहा है, तो कोल को कैरी करके ये जा रहा है, जा रहा है, सही है, अच्छा है। अब क्या हुआ कि इस समय इसका पावर कट ऑफ हो गया, तो उस, उस केस में क्या होगा, ये चूंकि ये डाउन पोजीशन में है और ये बेल्ट कन्वेयर लोडेड है, तो इसका डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट अब क्या हो जाएगा, इसका डायरेक्शन ऑफ मूवमेंट जो होगा वो होगा इन दी बैकवर्ड डायरेक्शन, ठीक है। नीचे की तरफ भागना ये शुरू कर देगा क्योंकि ये लोडेड है, ग्रेडियंट पर है, तो नीचे की तरफ जाना, जाना शुरू करेगा। नीचे की तरफ जाना शुरू करेगा तो क्या होगा, वहाँ पर आ, हो सकता है एक्सीडेंट हो सकता है, हो, हो, मतलब हो सकता है जैसा कि मोटर को उल्टा डायरेक्शन में घुराने से बर्न हो सकता है वो, उसमें कुछ उस, उसके इंटरनल पार्ट्स में कुछ डैमेजेस हो सकते हैं, या फिर ये पूरा पाइल्स, पूरा जो कोल का पाइल्स है वो वहाँ जाके हिप, हिप हो जा, हिप हो सकता है, पूरा बेल्ट कन्वेयर का पाइल्स है, तो इसमें मशीनरीज वगैरह दब सकते हैं इसमें, और हमारा प्रोडक्शन बहुत समय के लिए हैम्पर भी हो सकता है। बहुत सारे सिचुएशंस इसमें आकर हो सकती है, ठीक है। तो इस सिचुएशंस को रोकने के लिए क्या किया गया, इस सिचुएशन को रोकने के लिए बैक स्टॉप स्विच या फिर होल्ड बैक स्विच, दोनों एक ही, एक ही स्विच का नाम है। तो बैक स्टॉप स्विच या फिर होल्ड बैक स्विच, दोनों का मतलब भी उसी तरह है कि होल्ड बैक मतलब कि पीछे ना, मतलब कि पीछे जाने से उसको होल्ड कर देना, पकड़ लेना, या बैक स्टॉप मतलब पीछे जाने से उसको रोक देना, ठीक है। तो ये कहाँ लगता है, ये मेरा लगता है गियर बॉक्स में लगता है, ठीक है। गियर, गियर बॉक्स का अरेंजमेंट है, वहाँ पर लगा के इसे हम क्या करते हैं कि जो मूवमेंट होता है पीछे जाने का मूवमेंट को ये रोकता है। आगे तो फॉरवर्ड ये अलाउ करेगा लेकिन पीछे जाना अलाउ नहीं करेगा। अब ये इस्तेमाल कहाँ पे होता है, ये जनरली कहाँ पे इस्तेमाल होगा, जहाँ इंक्लाइंड, इंक्लाइंड कन्वेयर होंगे वहाँ पर इस्तेमाल होगा, ठीक है। बेसिकली इसका जो फंक्शनिंग एरिया है वो इंक्लाइंड कन्वेयर क्या है, क्योंकि वहीं पर ऐसा सिचुएशन होता है जहाँ पर कि जो कन्वेयर बेल्ट होता है वो पीछे की तरफ भागेगा, और पीछे तरफ भागेगा तो हमारे जो डेंजरस अकरेंस होने वाले थे वो ना हो, इसके लिए हम होल्ड बैक स्विच को लगाते हैं। कहाँ पे लगाते हैं, गियर बॉक्स, गियर बॉक्स में लगाते हैं और इसको पीछे जाने से रोकते हैं, ठीक है। तो हमने होल्ड बैक स्विच के बारे में जान लिया, हमने बी एस एस स्विच के बारे में जाना, हमने जेड एस एस स्विच के बारे में जाना, हमने कोल, pull cord switch के बारे में भी जान लिया, ठीक है। और इसका कुछ हम लेवलिंग कर देते हैं। ये हमारा हेड पुली हो गया, ठीक है, एच पी से इंडिकेट करते हैं इसको हम, हेड पुली। ये हमारा मोटर हो गया, ड्राइविंग मोटर, ठीक है। ये हमारा गियरिंग अरेंजमेंट होगा जो कि मोटर का स्पीड को, जैसे कि 1400 आरपीएम है तो उसको कम करके लगभग अगर गियरिंग का रेशियो अगर फोर्टी इज टू वन है तो इसको, तो इसको क्या, क्या करेगा, 1400 से भागा दे दीजिए इसको 40 से, तो कितना आ जाता है, ये 36 आ जाएगा। इसका मतलब जो हमारा हेड पुली मूव कर रहा है वो मेरा हो जाएगा 36 आरपीएम पर मूव, मूव करेगा, क्योंकि हमें conveyor belt से जब मटेरियल को ढोवाना है तो हमें क्या चाहिए, हमें टॉर्क चाहिए, ना कि स्पीड, मतलब फोर्स चाहिए जो कि अच्छा से उसको कैरी कर सके। ठीक है, तो हम सब, तो हमें इतनी मालूमात हो गई, और आप लोगों ने क्लासेस नहीं की थी इसलिए मुझे इतना बताना पड़ा, नहीं तो आ, <clears throat> सारा ही मैंने डिस्कस कर चुका है पहले ही। तो चलिए हम बैक होते हैं अपने क्वेश्चन। अच्छा, एक, एक और है स्लाइड इसमें, ये रियलिस्टिक डायग्राम है। हाँ, ये रियलिस्टिक डायग्राम है किसका, ये हम सोचें कि आप लोगों को थोड़ा फील दिलाने के लिए दिखाया जाए, थोड़ा फील दिलाने के लिए कि मोटर कैसा होता है, गियरिंग गियरिंग अरेंजमेंट कैसा रहता है। ये हमारा मोटर हो गया, ठीक है, ड्राइविंग मोटर है, ये हमारा गियरिंग अरेंजमेंट रहता है यहाँ पे, इसमें गियर ताकि जो मेरा स्पीड कम करता है, टॉर्क को बढ़ाता है, और इसका शाफ्ट से जो कनेक्टेड रहता है वो हमारा रहता है हेड पुली। ठीक है, तो ये जो हमारा यहाँ पे दिख रहा है, इसको हम अलग कलर से दिखाते हैं। ठीक है, ये जो हमारा यहाँ दिख रहा है अंदर में, ये देखिए ऐसे ऐसे कर अंदर में जो दिख रहा है यहाँ पे, ये मेरा हेड पुली है। ठीक है, ये घूम रहा है, राउंड एंड राउंड घूम रहा है, और डिस्चार्जिंग भी इस साइड में हो रहा है कहीं। ठीक है, ठीक है, चलिए, तो ये कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट हम फिर बैक होते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं क्या था हमारा क्वेश्चन एक बार। हम्म, तो क्वेश्चन था हमारा, which switch is used to stop the conveyor belt in case of emergency from any point of conveyor. ठीक है, तो जो इसका आंसर होगा वो हमारा होगा pull cord switch. ठीक है, जो हमारा आंसर होगा वो होगा pull cord switch. So the answer is option B. ठीक है, तो यहाँ तक हमारा क्लास रहा। अ, फिर नेक्स्ट क्लास में जो भी टॉपिक्स होंगे हम उनको डिस्कस करेंगे। और कुछ बोलना था आप लोगों से कि, अ, हमारा एक डेमो क्लास ऑर्गेनाइज होने जा रहा है, अ, उनकी, उसकी डेट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो अटेंटिवली आप लोग डेमो क्लास को ऑर्गेनाइज, अ, जो ऑर्गेनाइज हो रहा है उसको अटेंड करें, और हमारे कोर्स, अ, कोर्स स्ट्रक्चर को भी अच्छा से देखें जो कि बहुत नॉमिनल प्राइस पे रखा गया है, और टेस्ट सीरीज़ भी हमारी है, तो जैसा लगे आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेकआउट कीजिएगा। और डेमो, डेमो, डेमो क्लासेस जो हमारी होने वाली है उसकी भी अपडेट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगी। ठीक है, थैंक यू।